हलो गाई सो फाइनली मकाउट के ओर से न्यू एकडेमिक कालेंडर 2024-25 अपलोड हो गया है बाट प्रोब्लेम क्या होता है इसी और सेमिस्टर में प्रोब्लेम होता है या किसी भी ग्रेजुएशन में अड्मिशन लेने वाले हो या फिर मास्टर्स डिगरी में अड्मिशन लेने वाले हो यानि इसी साल नेक्स्ट एक नया डिगरी में अड्मिशन लेने वाले हो तो उन लोगों का ये अपडेट नहीं है उन लोगों को छोड़के बाकी जितने भी तुम लोगों का भी recent odd semester में आए हो तो उन लोगों का ये update है क्योंकि जो first semester students है उन लोगों का देखो लिखा है कि as per admission dates तो अभी तक admission चल रहा है first year students का तो dates बाद में आएगा कब क्या होगा ठीके बाकी हम बात करते हैं कि तुम लोगों का CA1, CA2, CA3, PCA1, PCA2, CA4 ओके ये सब कब होने वाला है ठीके अभी इस semester का so odd semester का तुम लोगों का जो start होने वाला है classes वो है 15th July से में June July से स्टार्ट होगा 3rd, 5th, 7th और 9th सेम का और enrollment स्टार्ट हो जाएगा 22nd July to 31st July के बीच में enrollment का मतलब कहा होता है कि new semester में तुम लोग अभी आए हो तो उसका enrollment करना होगा उसके लिए कोई भी पैसा नहीं देना होगा वो free of cost होता है ठीक है उसके बाद तुम लोग का जो first semester जो जिन लोग ने अभी नए admission लेने वाले हो first semester में okay तो उन लोग का dates आएगा उस dates के according तुम लोग का classes start होगा तो लगबग तुम लोग का August से start होता है August या September से start होता है ठीक है but don't worry तुम लोग का जो first semester का जो exam होगा वो तुम्हारा February मंत में या January मंत में जो third semester है बिटेक का उनली ध्यान से सुन लो बिटेक third semester जिन लोग अभी तक आये हो यानि first year से second year third semester में आये हो उन लोग का भी जो exam है वो delay होता है क्यों delay होता है अगर जिलेट का यानि जो lateral admission होता है अगर वो delay होता है और classes start होने का डिले होता है तो third semester regular students और third semester lateral btex students उनली फर्ट btex students में बोल ला हूँ उन लोगों का और first semester जितने भी students है उन लोगों का एक साथ January last week या February first week में तुम लोगों का exam होता है ठीक है समझ में आ गया क्या बोला मैंने और बाकियों का same जैसे बाकियों का होगा CA1 का submission date होगा July August यानि 12th August to 16th August के बीच में CA1 का mark submission होगा यानि within 12th July के बीच में तुम लोगों का CA1 exam हो जाएगा CA2 और PCA1 एक साथ होगा तो यह तुम्हारा आगस्ट सॉरी September में 17 September to 20 September के बीच में तुम लोगों का CA2 और PCA1 का exam हो जाएगा ठीके देन आग ओक्टोबर ओक्टोबर तुम्हारा CA3 exam होगा 21st to 24th date अच्छे सा देख लेना ठीके तो यह थोड़ा इधर होज़ा चेंज होता है बाट इसी डेट के अंदर होता है सब्मिशन आप CA4 and PCA2 तुम लोग का होगा नवेंबर 11th नवेंबर तू 16th नवेंबर के बीच में ओके दिर उसके बाद तुम लोग का फ्रॉम्फिलब यानि examination जो फ्रॉम्फिलब होता है और सेमिस्टर का वो होगा तुम लोगा 18 नवेंबर तू 25 नवेंबर के बीच में यानि 25 नवेंबर से पहले ही तुम लोग का examination फ्रॉम्फिलब हो जाएगा उसके बाद theory examination तुम लोग कंडाक्ट होगा यानि semester exam जो होता है वो कंडाक्ट होगा 28 नवेंबर तू 14 डिशंबर के बीच में यानि middle week December के पहले ही तुम लोग का theory exam complete हो जाएगा या फिर December end से पहल पहले ही तुम लोग का odd semester का examination हो जाएगा उसके बाद practical सेशनल वाइबा examination का mark submission ही पहले ही हो जाता है बट माक submission का date ये बाद में आता है इसका date दिया गए 21st December के बीच में 16 to 21st December के बीच में तुम लोग का practical सेशनल और वाइबा exam हो जाएगा और complete हो जाएगा अभी बात करते कि ये जो date बताया गया है within December, December end में जो semester exam होगा वो किस किस का होगा ठीक है तो पहले अच्छे से सुनलो मैं क्या बता रहा हूँ 3rd semester B.Tech छोड़के 3rd semester regular B.Tech और 3rd semester lateral B.Tech छोड़के जितने भी 3rd semester है अधर्स कोर्स का BBA, BCA, MCA, M.Tech जो भी हो गया उनलों का 3rd semester, 5th semester, 7th semester, 9th semester December end से पहले हो जाएगा ठीक है only all UGPG 1st semester और B.Tech regular 3rd semester और B.Tech lateral 3rd semester ये जस्ट चारों टाइप का student का तुम लोग का January last week या फिर February 1st week के अंदर exam होगा ठीक है यानि और semester exam समझ में आ गया, अभी नीचे आ जाओ, event semester जो start होने वाला है, next session से, second, four, six, इसमें कोई problem नहीं होता, सबका एक साथ ही start होगा, वो थो मारा start होगा 6th January से, ठीक है, उसके बत enrollment तुम लोग का start हो जाएगा, 10th January to 17th January के बीच में, CA1, all events semester को लिखा इसलिए, all events semester सबका सेम हो ज जाएगा, ठीक है, just first semester और third semester जो student है, उन लोग का, जो commencement program से, यानि class start का जो date होगा, और कुछ नहीं, बाकी एक ही साथ, जून मन्त में तुम लोग का exam होगा, यासे कि जून मन्त में लिखा है, यानि next session जो event semester होगा, वो सबका जून मत में एक साथ में होगा, ऐसा नहीं कि first semester में बाद में होगा, और यानि, मैंने, मैं का बोलना चाहता हो कि first जो admission लिया है, उन लोग का, बाद में होगा, ठीक है, उससे पहले जो regular student है, उन लोग का, पहले होगा, ऐसा नहीं, सबका same एक साथ होगा, ठीक है, यानि, और event semester में, ओके, अभी आजओ, CA2, PCA1, वो होग होगा, तुम्हारा 3rd, March to 7th, March में, और CA3 होगा, 3rd, April to 7th, April के बीच में, और CA4, PCA2 होगा, 5th, May to 10th, May के बीच में, और जो examination from Philip start होगा, 13, May to 20, May के बीच में, और theory exam तुम लोग का start होगा, यानि, end semester जो होता है, 23rd, May to 10th, June के बीच में, और practical session alviva का submission date होगा, 21st, June के बीच म अब यह आता हो, मार और मुक्स का date भी दिया गया है, ठीके, देखो, मार का तुम लोग का date बताया गया है, और semester का, यानि, mandatory additional requirement यह mandatory होता है, यह तुमको submit करना ही पड़ेगा, उसका date बताया गया है, 1st, August to 31st, December के बीच में, यानि, 1st, August to 31st, December के बीच में, तुम लोग का, MAR जो है, वो submission करना होगा, colleges में, ठीके, और event semester का बताया गया है, 1st, February to 31st, June के बीच में, ध्यान रखना है, तुमको AMR certificate करके submit करना होगा, ठीके, उसके बाद मुक्स का जो upload किया गया है, वो बोला गया है, यह तुम्हारा एक year में एक ही बार होता है, और मार तुम्हारा एक year में दो बार होता है, ठीके, तो मुक्स के लिए एक ही date दिया गया है, 1st, August to 31st, तुम्हारा मे, ठीके, 31st में 2024, 1st, August to 31st में के अंदर तुम लोग का होगा, ठीके, और मुक्स का record जो carry transfer होता है, within the end semester exam, तो end semester के exam से पहले ही तुम लोग का यह record submit करना होगा, ठीके, तुम्ह अंदर नहीं है, मुक्स छोड़ तो कोई problem नहीं, अगर लगता है, करो तो करो, नहीं तो मेरा वीडियो देख लेना, मुक्स मेरा वीडियो आ जाएगा, ठीके, तो last date for result, data uploading by an autonomous college, तो last date for result, data uploading by the autonomous colleges, तो उसका last day autonomous colleges है, वो है, और semester result, 2024, वो uploaded हो सकता है, 30 April 2025 के अंदर, और जो event semester होगा, वो 31st, यह होगा तुम्हारा, 10th, 2025, तो इसी के अंदर तुम लोगा हो सकता है, October, 31st, October के बीच में, ठीके, event semester result, 2024, 2025, तो, और इमींचे बताया गया है, dates of CA mentioned, above the marks, documents uploaded, dates, assessment to be conducted, continuous based on the academic cover, within the dates, तो dates are tentative, तो यह changes हो सकता है, कुछ कुछ देदे, कोई accurate date नहीं लिखा रहा है, यह जास तुम्हों को कोई date दिया जाता है, उससी date का अंदर होता है, जास इधर उदर थोड़ा बहुत हो सकता है, ठीके, but event semester का छोड़ दो, यह तुम्हारा कोई problem नहीं, यह changes हो सकता है but अभी तुम लोग focus करो only odd semester का, ठीके, तो मैंने पहले ही बता दिया, odd semester में दार साधा problem होता है, तो बाकी योगा तुम लोगा December में होगा, और जो लोगा भी first year में admission लेने वाले हो, तो और BTEC lateral और BTEC तुम्हारा regular third semester का, वो तुम्हारा January end या फिर February first week में admission, sorry, exam होने वाला ह ठीके, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, मैंने just ये वीडियो पूरा without any editing मैंने किया, ठीके, time बहुत कम है, मैं एक वीडियो में डाल दोंगा, कब-कब किसका date होने वाला है, एकदम phrase करके एक वीडियो आएगा, ठीक कर दो आएगा, एक वीडियो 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 आएगा